हेलो दोस्तों, ज़ीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग ये एक mosquito रैकेट है जिसको रिपेयर करना सीखेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, मैं पुश बटन जब इसकी दबाऊंगा तो इसकी जाली में हमें करंट जो है मिलना चाहिए। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि इंडिकेटर जो है ये ग्लो होता है, ग्रीन इंडिकेटर। ये वर्किंग इंडिकेटर है जिसको जब ग्लो होता है तो यहाँ पे हमें जाली को शॉर्ट करने पे स्पार्क दिखना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं किसी भी तरह की कोई स्पार्क नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि सबसे पहली जो कमी होती है, ये सबसे साधारण कमी है। इस कमी में क्या होता है कि जाली जो है ये हमारी अंदर को दब जाती है। इसमें तीन जालियां होती हैं, दो बाहर को और एक अंदर को। जब हम हिट करते हैं इसको तो किसी चीज़ से अगर ये लड़ जाता है तो ऐसी स्थिति में इसकी जाली जो है वो अंदर वाली जाली से टच होने लगती है, जिससे कि हमें स्पार्क जो है वो देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले मैनुअली जाली को चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं मैनुअली जाली को चेक कर रहा हूँ। तो हमें इस जगह पे आप देखेंगे कि यहाँ पे इस पोर्शन में हमें कुछ जाली जो है अंदर को दबी हुई दिख रही है। यहाँ पे आप देख पाएंगे, ये आपको आसानी से दिख पाएगा कि इस जगह पे जाली जो है ये दबी है। तो सबसे पहले इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पहले की पोजीशन में इसको ले आएंगे और इसके बाद फिर से हम टेस्ट करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने पहले की पोजीशन में इसको कर दिया है। अब हम इसको टेस्ट करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे मैं इसका पुश बटन दबाता हूँ, एलईडी इंडिकेटर वर्किंग वाला जल रहा है, लेकिन अभी भी हमें स्पार्क जो है वो नहीं मिल रहा है। तो ऐसी स्थिति में अब हमें इस mosquito रैकेट को खोलना होगा। तो यहाँ पे हम इसके जो स्क्रू लगे हुए हैं इन स्क्रूज को खोल लेते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और इन स्क्रूज को खोलने के बाद हम इसके ऊपर का जो ये बॉडी है इसको साइड में रख देते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इसमें एक तो यहाँ पे आपको दिख रही होगी ये बैटरी है और यहाँ पे ये सर्किट है जो कि high voltage जनरेट करता है। तो यहाँ पे पुश बटन जो है मैं इसको निकाल देता हूँ, मैं आपको सर्किट जो है वो दिखा देता हूँ किस तरीके का सर्किट है, आप यहाँ पे देख पाएंगे। तो ये जो सर्किट है ये high voltage जनरेट करता है और इस सर्किट में जो कंपोनेंट है उन्हीं में से कुछ कंपोनेंट ख़राब हो गए। यहाँ पे ये high voltage वाला सेक्शन है, ये ट्रांसफार्मर आप देख पा रहे हैं और यहाँ पे एक ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। तो सबसे ज़्यादा जो कमी आती है वो ट्रांजिस्टर में आती है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो ट्रांजिस्टर है इसके ही ज़्यादातर चांस होते हैं ख़राब हो सकता है ये। लेकिन सबसे पहले हम बैटरी के वोल्टेज जो है वो टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसमें ये एक सील्ड लेड एसिड बैटरी जो है ये लगी हुई है और इसका एक वायर जो है ये अभी निकला है, चूँकि पहले हमारा ये जो mosquito रैकेट है ये वर्क कर रहा था ऐसा मुझे लग रहा है, लेकिन लूज कनेक्शन होने की वजह से भी कई बार जो है हो सकता है स्पार्क हमको ना मिले। तो यहाँ पे हम ये जो वायर है इसको जोड़ देते हैं और फिर से एक बार हम mosquito रैकेट को पहले की तरह टेस्ट करेंगे, फिर हम इसके बाद ही बैटरी के वोल्टेज जो है वो देखेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने वायर जो है जोड़ दिया है। अब हम पुश बटन जब प्रेस करते हैं तो यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर जो है ये ग्लो होता हुआ दिख रहा है। तो ऐसी कंडीशन में अगर सर्किट हमारा सही है तो हमें स्पार्क जो है वो मिलना चाहिए, लेकिन नहीं मिल रहा है, आप देख पा रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इस बैटरी के वोल्टेज जो है वो टेस्ट करेंगे। इसके वोल्टेज जो है कम से कम 3.8 से कम नहीं होनी चाहिए। अगर अच्छी स्पार्क अगर हमें मिलनी है तो 3.8 वोल्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे हम वोल्टेज जो है वो टेस्ट करते हैं। चार्जिंग वोल्टेज 4.2 के अबाउट मिलता है, तो यहाँ पे 4.17 मिल रहा है। तो इसका मतलब ये वोल्टेज जो है सही बता रही है और बैटरी हमारी बिल्कुल ओके है। तो इस स्थिति में अब हम अपने सर्किट में जो ट्रांजिस्टर है इस ट्रांजिस्टर को टेस्ट करेंगे। तो ये ट्रांजिस्टर जो है इसको निकाल देना है और इसके बाद ही आप इसको टेस्ट कर पाएंगे। टेस्टिंग का प्रोसेस पे मैंने पूरा वीडियो डाला है, मैं यहाँ पे आपको टेस्ट करके नहीं दिखाऊंगा। मैं ऊपर आई बटन में वीडियो का लिंक दे देता हूँ कि इस ट्रांजिस्टर को कैसे टेस्ट किया जाता है। अब हम क्या करते हैं कि ये ट्रांजिस्टर जो है ख़राब है, इसको अगर कंफर्म करना चाहें तो दूसरा उपाय ये है कि इसको आप पुश बटन जो है इसकी प्रेस करके रखिए और ये ट्रांजिस्टर अगर काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा है तो इसका मतलब ये ट्रांजिस्टर जो है ख़राब है। तो मैं आपको यहाँ पे अपने इंफ्रारेड थर्मोमीटर से यहाँ पे इसकी हीट जो है वो दिखा देता हूँ कि ये काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा है। आप देख पाएंगे मैं पुश बटन जो है प्रेस किए हुए यहाँ पे ये लगातार जो है हीट होता जा रहा है। और जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसका जो टेम्परेचर है वो 55 डिग्री सेंटीग्रेड के भी ऊपर जा चुका है। धीरे धीरे इसका टेम्परेचर जो है वो बढ़ रहा है। तो यहाँ पे हमारा ट्रांजिस्टर जो है वो ख़राब है और इस ट्रांजिस्टर को हम सबसे पहले रिप्लेस करेंगे। तो इसको हम निकालते हैं और जिसके बाद इसकी जगह पे आप जो है दूसरा ट्रांजिस्टर लगा पाएंगे। तो यहाँ पे मैं इसको निकाल लेता हूँ अपनी सोल्डिंग आयरन की मदद से। आप देख पाएंगे कि इस तरीके से मैं सोल्डिंग आयरन की मदद से ये ट्रांजिस्टर जो है इसको सर्किट बोर्ड से निकाल रहा हूँ और जिसके बाद मैं आपको इसको मैनुअली दिखा दूंगा। यहाँ पे ये ट्रांजिस्टर जो है अगर ओवर हीट हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में ये ट्रांजिस्टर जो है अलग ही समझ में आने लगता है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसका ट्रांजिस्टर जो है मैंने निकाल लिया है और मैं इसको आपको दिखाता हूँ। आप देख पाएंगे ये काफ़ी ज़्यादा हीट हुआ है। यहाँ पे हमें अलग से ही समझ में आने लगता है कि ट्रांजिस्टर जो है ये हमारा ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे इसमें ट्रांजिस्टर जो है लगा है 882। तो ये ट्रांजिस्टर जो है एन पी एन transistor है आठ सौ बयासी नंबर। तो अब हम क्या करेंगे, सेम ट्रांजिस्टर हम इसमें रिप्लेस करेंगे। अगर आपको सेम नहीं मिलता तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ट्रांजिस्टर की लिस्ट दे दूंगा, आप इक्विवेलेंट ट्रांजिस्टर जो है उसकी जगह पे लगा पाएंगे। ये हमारा आठ सौ बयासी ट्रांजिस्टर है, आप देख पा रहे हैं। और ये अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको जो इसकी जगह पे आप ट्रांजिस्टर यूज़ कर सकते हैं वो है तेरह इक्यावन यानी थर्टीन फिफ्टी वन। तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं और ये भी उससे अच्छा ही वर्क करेगा। ये थोड़ा सा कॉस्टली मिलेगा आपको। तो अब हम क्या करते हैं कि जो ट्रांजिस्टर है 882 इसको हम रिप्लेस करते हैं और इसके बाद आगे की टेस्टिंग करते हैं कि जो हमारी फॉल्ट है वो ठीक हुई है या नहीं हुई है। तो मैं यहाँ पे सोल्डिंग आयरन की मदद से ये ट्रांजिस्टर जो है इसको रिप्लेस कर देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले हमें जो ट्रांजिस्टर के पॉइंट्स हैं उनको क्लीन कर लेना है, होल्स जो हैं उनको क्लियर कर लेना है, क्योंकि उसी में हमारे ट्रांजिस्टर की लेग्स जो हैं वो जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने होल्स जो हैं उनको क्लियर कर लिया है, आप देख पाएंगे। और अब हम अपना ट्रांजिस्टर जो है इसमें प्लेस करेंगे। डायरेक्शन का आपको ध्यान देना है, ये ट्रांजिस्टर जब भी आप निकालेंगे तो आप देख लेंगे कि किस डायरेक्शन में लगा हुआ है, तो उसी डायरेक्शन में आपको इसको लगाना है। तो यहाँ पे आठ सौ बयासी नंबर ट्रांजिस्टर जिस डायरेक्शन में लगा होता है, अगर उसकी जगह तेरह इक्यावन लगाते तो हमें ट्रांजिस्टर जस्ट अपोजिट यानी उलट के लगाना होता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना, हमेशा उसके पिन आउट्स देखने हैं, नेट में आप सर्च कर सकते हैं पिन आउट्स। यहाँ पे मैंने ट्रांजिस्टर जो है प्रॉपर तरीके से लगा दिया है और अब हम इसकी जो सोल्डरिंग है वो कर देते हैं। इसके बाद एक्स्ट्रा लेग्स जो हैं उन्हें हम कट करेंगे। तो यहाँ पे मैं सोल्डरिंग आयरन से इस ट्रांजिस्टर की लेग्स जो हैं उनको सोल्डरिंग कर देता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और अब इसकी एक्स्ट्रा लेग्स जो हैं वो हमें कट करनी है। तो यहाँ पे मैं इसकी एक्स्ट्रा लेग्स जो है उन्हें कट कर देता हूँ, जिसके बाद हम इसको फिर से टेस्ट करेंगे। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको जो है mosquito रैकेट को रिपेयर करना होता है। इसी तरह से आप mosquito रैकेट को रिपेयर कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, अब मैं पुश बटन जो है वो प्रेस करने वाला हूँ और यहाँ पे वर्किंग इंडिकेटर आपको ग्लो होता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे अब हम स्पार्क जो है वो भी देखेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छी स्पार्क हमें मिल रही है। और मैं आपको फिर से एक बार टेस्ट करा देता हूँ। यहाँ पे फिर से हमें अच्छी सी स्पार्क जो है वो मिली है। इसका मतलब हमारा सर्किट जो है ये ठीक हो गया है। तो यहाँ पे अगर ऐसी कंडीशन में भी आपका mosquito रैकेट ठीक नहीं होता है तो आप इस तरह का नियॉन लैंप जो है इससे इसके ट्रांसफार्मर के आउटपुट वोल्टेज जो है उनको टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आपका ट्रांसफार्मर जो है वो बिल्कुल सही है। इस पे मैंने एक अभी वीडियो अपलोड किया, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये हमारे ट्रांसफार्मर के high voltage जनरेट करने वाले पॉइंट्स हैं। तो इन्हीं पॉइंट्स पे हमें नियॉन लैंप जो है उसकी दोनों लेग्स को टच करना होता है और फिर उसके बाद हम पुश बटन जो है वो प्रेस करते हैं। तो अगर हमारा नियॉन लैंप अच्छी तरीके से अच्छी ब्राइटनेस के साथ ग्लो होता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ऐसा ही ग्लो होना चाहिए। तो इसका मतलब हमारा ट्रांसफार्मर जो है बिल्कुल ओके है। मैं आपको एक बार फिर से स्पार्क टेस्ट करके दिखा देता हूं। आप देख पाएंगे अच्छा खासा स्पार्क जो है हमें मिला था। इस तरीके से हम अपने mosquito रैकेट को ठीक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो जो है आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.